नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबों का इस YouTube channel learning on tube पे। और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन का Geography Chapter-2 भारत का भौतिक स्वरूप। दोस्तों, बीच में हमने इसको थोड़े दिन के लिए इसे स्किप कर दिया था ये क्लास, लेकिन अभी जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है तो आ, सोचा इसको कंटिन्यू कर लूँ, क्योंकि अभी उस टाइम काम में बिजी थी तो नहीं कन, आ, इसको कंटिन्यू कर पाई, तो उसके लिए सॉरी। लेकिन अब ये क्लास पर डे अवेलेबल होंगे। सो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और अभी तक अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब इस पे कंटिन्यूटी रहेगी। और इसी के साथ हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर क्विज भी स्टार्ट करेंगे, लेकिन पहले इसको कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं भारत का भौतिक स्वरूप Chapter-2, क्लास नाइन का Geography है, एनसीईआरटी। ओके, यहाँ पे कह रहा है भारत का भौतिक स्वरूप, जैसे ही हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो इसमें सबसे पहले क्या पढ़ा जाता है भारत के भौतिक स्वरूप में? भारत का संरचना कैसी है, भारत की स्थलाकृतिक, जल भंडार कहाँ पे है, प्रत्येक तरह के उच्चावच मतलब ऊंचाइयां कहाँ है, घाटी कहाँ है, मैदान कहाँ है, ये सारी बातें इसमें भारत के भौतिक स्वरूप के अंदर हम लोग पढ़ते हैं। तो यहाँ पे कह रहा है भारत, जैसा कि आप जानते हैं कि भारत विभिन्न स्थलाकृतियों वाला एक विशाल देश है। बिल्कुल विशाल देश है। आप किस प्रकार के क्षेत्र भूभाग में रहते हैं? हमारे भारत में बहुत तरह के क्षेत्र हैं, भूभाग है, कहीं पे पर्वतीय है तो कहीं पे मैदानी भाग है, कहीं पे पठारी क्षेत्र है तो कहीं पे बहुत ही ज़्यादा वर्षा वाले स्थान है। तो इस तरह से अलग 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 जगहों पे अलग अलग तरह की के रहन सहन, जलवायु, मौसम वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे यही बात कह रहा है कि भारत विभिन्न स्थलाकृतियों वाला एक विशाल देश है। आप किस प्रकार के क्षेत्र या भूभाग में रहते हैं? यदि आप मैदानी क्षेत्र में रहते हैं तो आप वहाँ के दूर तक फैले विशाल मैदानों से परिचित होंगे, और यदि पर्वतीय क्षेत्र के निवासी हैं तो आप पर्वतीय ढलानों और घाटियों से भलीभांति परिचित होंगे। वास्तव में हमारे देश में हर प्रकार की भू आकृतियाँ पाई जाती है, ऑब्वियसली पाई जाती है, जैसे कि पर्वत, मैदान, मरुस्थल, पठार तथा द्वीप समूह। आप यह सोच रहे होंगे कि यह विभिन्न प्रकार की भू आकृतियाँ कैसे बनी। ये प्रश्न बिल्कुल मन में आता है कि आखिरकार इस तरह की आकृतियाँ कैसे बनी, ऐसे कौन से कारण रहे होंगे, कैसी घटना रही होगी। तो हम उसी के संबंध में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम भारत की मुख्य भू आकृतियों की विशेषताएं तथा उनकी संरचना के बारे में पढ़ेंगे।
यहाँ विभिन्न प्रकार की शैलें पाई जाती हैं। शैल का मतलब है चट्टानों से, तो विभिन्न प्रकार की शैलें पाई जाती है, जिनमें से कुछ संगमरमर की तरह कठोर होती है, जिसका प्रयोग ताजमहल के निर्माण में हुआ है, एवं कुछ सेल खड़ी की तरह मुलायम होती है। सेल खड़ी होता है एकदम मुलायम पत्थर होता है, ठीक है, जिसका प्रयोग टेलकम पाउडर बनाने में होता है। इसको पीस करके पाउडर आमतौर पे जो बिकते हैं मार्केट में, टेलकम पाउडर महिलाएं यूज़ करती हैं, वो सारी चीज़ें इसी से बनी होती है। और उसमें पच्चीस कई तरह के एसेंस वगैरह, मतलब सुगंधित चीज़ें मिक्स करके और उसको बाज़ार में उतारते हैं। वो आमतौर पे क्या होता है, वो एक पत्थर का ही पिसा हुआ रूप होता है। एक स्थान से दूसरे स्थान पर मृदा के रंगों में भिन्नता पाई जाती है, क्योंकि मृदा विभिन्न प्रकार की शैलों से बनी होती है। बिल्कुल बनी होती है। क्या आपने कभी इन विविधताओं के कारणों के बारे में सोचा है? इनमें से अधिकतर विविधताएं शैलों के निर्माण में विभिन्नता के कारण होती है। जैसे कि कहीं पे लाल मिट्टी है तो कहीं पे काली मिट्टी देखने को मिलती है, कहीं पे रेतीली मिट्टी है, कहीं पे लैटेराइट, इस तरह से अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग तरह की मिट्टी देखने को मिल जाती है। तो आइए जानते हैं कि ऐसा क्यों है। भारत एक विशाल भूभाग है। इसका निर्माण विभिन्न भूगर्भीय कालों के दौरान हुआ है, जिसने इसके उच्चावचों को प्रभावित किया है। उच्चावच कहते हैं ऊंची और नीची जो भूमि होती है, ऊंची भूमि से तात्पर्य हो गया पहाड़, पठार, इस तरह से, ठीक है, और नीची भूमि हो गया मैदान, घाटियां, ये सब। भूगर्भीय निर्माणों के अंतर्गत कई अन्य प्रक्रियाओं जैसे अपक्षय, अपरदन तथा निक्षेपण के द्वारा वर्तमान उच्चावचों का निर्माण तथा संशोधन हुआ है। ठीक है, निर्माण और संशोधन हुआ है। अब यहाँ पे कह रहा है कुछ प्रमाणों पर आधारित सिद्धांतों की सहायता से भूगर्भ शास्त्रियों ने इन भौतिक आकृतियों के निर्माण की व्याख्या करने की कोशिश की है। अब हमारे भूगर्भ शास्त्री कोई अंतर्यामी तो है नहीं कि बस उन्होंने जो कह दिया अपने मन से वही बात सच हो गई, या कोई भगवान तो है नहीं। तो भूगर्भ शास्त्री इस इन बातों का कैसे पता लगाते हैं जो हजार वर्ष पहले जो घटनाएं घटित हुई हैं, तो उनके बारे में आ, कुछ प्रमाण है धरती पर, उन्हीं प्रमाणों के आधार पर अनुमान लगाया जाता है और उन अनुमानों का फिर थॉरोली परीक्षण किया जाता है। तब जाकर के बहुत सारे टेस्ट के बाद, परीक्षणों के बाद उसका एक कंसेप्ट तैयार किया जाता है और फिर वो कंसेप्ट आपके सामने आता है, जिसे आप बुक्स में पढ़ते हैं, पेपर्स में पढ़ते हैं और तरह तरह के और भी संचार माध्यमों के द्वारा आप लोग जानते हैं। तो वही कह रहा है कि कुछ प्रमाणों पर आधारित सिद्धांतों की सहायता से भूगर्भ शास्त्रियों ने इन भौतिक आकृतियों के निर्माण की व्याख्या करने की कोशिश की है। इसी तरह का एक सर्वमान्य सिद्धांत है, मतलब यूनिवर्सल एक थ्योरी दिया है उन्होंने, प्रिंसिपल है कि प्लेट विवर्तनिकी का सिद्धांत। प्लेट विवर्तनिक यानी कि प्लेट टेक्टोनिक, यह सिद्धांत क्या है? यह सिद्धांत यह कहता है कि पृथ्वी की ऊपरी पर्पटी सात बड़ी एवं कुछ छोटी प्लेटों से बनी हुई है। पृथ्वी की ऊपरी पर्पटी किससे बनी हुई है? सात बड़ी और कुछ छोटी प्लेटों से बनी हुई है। प्लेटों की गति के कारण प्लेटों के अंदर एवं ऊपर की ओर स्थित महाद्वीपीय शैलों में दबाव उत्पन्न होता है। अब जब प्लेट जो होती हैं, धरती के अंदर जो प्लेटें हैं पृथ्वी की ऊपरी पर्पटी में, जैसा कि अभी जाना हमने कि सात बड़ी एवं कुछ छोटी प्लेटें होती हैं। ये देखो, ये सात बड़ी और कुछ छोटी प्लेटें होती हैं। तो इन प्ले ये प्लेट्स क्या होते हैं कि धरती के नीचे मूवमेंट करते रहते हैं, मूव करते रहते हैं। तो इनके मूवमेंट की वजह से प्लेटों के अंदर और ऊपर की ओर स्थित महाद्वीपीय शैलों में दबाव उत्पन्न होता है, एक तरह का प्रेशर बनता है। इसके परिणाम स्वरूप वलन, भ्रंशीकरण तथा ज्वालामुखीय क्रियाएं होती है। वलन मतलब होता है कि झुकाव या मोड़ मुड़ जाती है ये प्लेटें कहीं पे एक दूसरे से टकरा करके, जब नीचे में जब वो मूवमेंट करती हैं भूपर्पटी में, तो इस क्या होता है, या तो प्लेटें एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगी, दो विपरीत तरफ से जो प्लेटें एक दूसरे की तरफ बढ़ती चली आ रही हैं, बढ़ती चली आ रही हैं विपरीत तरफ से, तो या तो वो एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाएंगी या एक दूसरे से टकरा करके टूट जाएंगी, जिसे भ्रंशीकरण कहेंगे, या फिर ये होगा कि दोनों एक दूसरे टक, से टकरा करके ऊपर की तरफ मुड़ जाएंगी दोनों ही, और जिसके कारण ज्वालामुखी क्रियाएं होंगी, जो कि ऊपर में सारा नीचे का जो भी लावा मैग्मा वगैरह है उसके माध्यम से बाहर निकलेगा। सामान्य तौर पर इन प्लेटों की गतियों को, ये प्लेट्स हैं जिसे अभिसारी परिसीमा कहते हैं, जब एक दूसरे के मतलब कि जो सेंट्रीपिटल बढ़ते हैं एक दूसरे के समानांतर, मतलब सॉरी समानांतर नहीं, एक दूसरे के अभिमुख जब बढ़ती हैं, देखो एरो के निशान से इसे पहचाना जा सकता है कि दोनों एक दूसरे की तरफ बढ़ रही हैं, तो इसे कहेंगे अभिसारी, और अभिसारी गति हो गया। और जब एक दूसरे के विपरीत दिशा में, ये ये वाली दो एरो विपरीत दिशा में करके दिखाया गया है, तो विपरीत दिशा में जब बढ़ती हैं तो वो हो जाता है अपसारी परिसीमा। और यहाँ है रूपांतर परिसीमा भी है। एक तो रूपांतर परिसीमा होता है कि एक आगे बढ़ेंगी और एक दोनों विपरीत दिशा में मतलब चली जाएंगी समांतर रहते हुए, तो ये रूपांतर परिसीमा हो गई। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे है, इस तरह से इनको तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। ठीक है, इन प्लेटों की गतियों को तीन वर्गों में, जो कि अभी हमने पढ़ा तीन गतियां, अभिसारी, अपसारी और रूपांतर। ठीक है, कुछ प्लेटें एक दूसरे के करीब आ जाती हैं और अभिसारित परिसीमा का निर्माण करती हैं, जबकि कुछ प्लेट एक दूसरे से दूर जाती हैं और अपसारित परिसीमा का निर्माण करती है। और जब दो प्लेटें एक दूसरे के करीब आती हैं तब या तो वे टकरा कर टूट सकती हैं या एक प्लेट फिसल कर दूसरी प्लेट के नीचे जा सकती है। कभी-कभी वे एक दूसरे के साथ क्षैतिज दिशा में भी गति कर सकती हैं और रूपांतर परिसीमा का निर्माण करती है। इन प्लेटों में लाखों वर्षों से हो रही गति के कारण महाद्वीपों की स्थिति तथा आकार में परिवर्तन आया है। भारत की वर्तमान स्थलाकृति का विकास भी इस प्रकार की गतियों से प्रभावित हुआ है। ठीक है, इस तरह की गतियों से प्रभावित हुआ है। अब आगे बढ़ते हैं। सॉरी, यहाँ पे एक नॉलेज बाइट दे रहा है। क्या आप जानते हैं विश्व के अधिकतर ज्वालामुखी एवं भूकंप संभावी क्षेत्र प्लेट के किनारों पर स्थित है, लेकिन कुछ प्लेट के अंदर भी पाए जाते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे कह रहे हैं सबसे प्राचीन भूभाग अर्थात प्रायद्वीपीय भाग, जो कि हमारे भारत का प्रायद्वीपीय भाग है, जो नीचे की तरफ का जो भाग हम देखते हैं अपने मानचित्र को उठा करके देखिए भारत के मानचित्र को, तो जो भारत का प्रायद्वीपीय भाग है जो कि दक्कन वाला हिस्सा जो कहलाता है, वह है किसी समय गोंडवाना भूमि का एक हिस्सा था। अब ये गोंडवाना भूमि किसे कहते हैं? तो गोंडवाना भूमि वह भूमि थी या वह भूभाग था जिसके, जो कि बहुत, एक तो बहुत विशाल था और इसमें भारत था, इसमें ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिका, ये सारे क्षेत्र एक साथ थे और इस पूरे क्षेत्र को गोंडवाना क्षेत्र कहा जाता था। संवहनीय धाराओं ने भूपर्पटी को अनेक टुकड़ों में अनेक टुकड़ों में विभक्त कर दिया, विभाजित कर दिया और इस प्रकार भारत ऑस्ट्रेलिया की प्लेट गोंडवाना भूमि से अलग होने के बाद उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होने लगी। और उत्तर दिशा की ओर आगे बढ़ने के कारण, तो प्रवाह करना क्या मतलब आगे बढ़ना, बहना, तो ये प्रवाह के परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि प्लेट अपने से अधिक विशाल प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकरा गई। यूरेशियन प्लेट कौन सी? यूरोप वाली। तो इस टकराव के कारण इन दोनों प्लेटों के बीच, इन दोनों प्लेटों के बीच एक टेथिस सागर नाम का एक सागर था। तो ये टेथिस भू अभिनति के अवसादी चट्टान वलित होकर हिमालय तथा पश्चिम एशिया की पर्वतीय श्रृंखला के रूप में विकसित हो गए। यहाँ पे कुछ अवसादी चट्टान पड़े हुए थे टेथिस सागर में, तो ये अवसादी चट्टान वलित होकर, वलित होने का वलन या वलित होने का अर्थ क्या बताया कि मुड़ जाना, तो ये जब दबाव पड़ा इन पे दोनों तरफ से तो ये मुड़ करके और ऊपर की तरफ बढ़ते गए, ऊपर बढ़ते गए, ऊंचे होते गए, होते गए और इस तरह से हिमालय और पश्चिम एशिया की पर्वतीय श्रृंखला के रूप में यह विकसित हो गए। ठीक है, अब है गोंडवाना भूमि। यह विशाल महाद्वीप पेंजिया का दक्षिणतम भाग है जिसके उत्तर में अंगारा भूमि है। एक बहुत ही विशाल महाद्वीप था पेंजिया जिसका नाम था, उसी पेंजिया का सबसे दक्षिण वाला भाग गोंडवाना भाग कहलाता था और उसके उत्तर में अंगारा भूमि है। अब टेथिस सागर जो कि हिमालय के रूप में ऊपर उठ गया और प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी सॉरी प्रायद्वीपीय पठार के उत्तरी किनारे के नीचे धंसने के कारण अब प्रायद्वीपीय पठार का उत्तरी क्षेत्र जो हुआ वो नीचे धंसने लगा। इसके परिणाम स्वरूप एक बहुत बड़ी द्रोणी का निर्माण हुआ। समय के साथ साथ यह बेसिन उत्तर के पर्वतों एवं दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठारों से बहने वाली नदियों एवं अवसादी निक्षेपों द्वारा धीरे धीरे भर गया। इस इस प्रकार क्या हुआ कि जलोढ़ निक्षेपों से निर्मित एक विस्तृत समतल भूभाग भारत के उत्तरी मैदान के रूप में विकसित हो गया। और हम जैसे कि हम सब जानते हैं कि भारत के इन्हीं उत्तरी मैदानों में विकसित सिटीज या शहर बसे हुए हैं, क्योंकि मैदानी क्षेत्रों में रहन सहन की सुविधा होती है, मकान बनाने की, खेती इत्यादि करने की और अन्य कार्य करने की, फैक्ट्रियाँ इत्यादि, ऑफिसेज वगैरह बनाने के लिए पर्याप्त ज़मीन मिलती है। और इस वजह से उत्तरी मैदान के जो भी शहर या सिटीज होते हैं वो ज़्यादा विकसित हो जाते हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है भारत की भूमि बहुत ही अधिक भौतिक विभिन्नताओं को दर्शाती है। भूगर्भीय तौर पर प्रायद्वीपीय पठार पृथ्वी की सतह का प्राचीनतम भाग है। इसे भूमि का एक बहुत ही स्थिर भाग माना जाता था, परंतु हाल के भूकंपों ने इसे गलत साबित किया है। हिमालय एवं उत्तरी मैदान हाल में बनी स्थलाकृतियां हैं, मतलब कि ये ज़्यादा प्राचीन नहीं है हिमालय और इसके उत्तरी मैदान।
हाल में बनी स्थलाकृतियां हैं। भूगर्भ वैज्ञानिकों के अनुसार हिमालय पर्वत एक अस्थिर भाग है। अस्थिर भाग कहने का क्या मतलब कि इसका लगातार निर्माण और विनाश होता रहा है। हिमालय की पूरी पर्वत श्रृंखला एक युवा स्थलाकृति को दर्शाती है, जिसमें ऊंचे शिखर हैं, गहरी गहरी घाटियां हैं, तेज बहने वाली नदियां हैं। ये सारी चीजें हिमालय में हैं और इसीलिए इसे युवा स्थलाकृति का कहा जाता है, क्योंकि इसमें ऊंचे शिखर भी हैं, गहरी घाटियां भी हैं और नदियां जो कि उफान से बहती हैं वैसी नदियां भी हैं। ठीक है, अब है उत्तरी मैदान जलोढ़ निक्षेपों से बने हैं। प्रायद्वीपीय पठार आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों वाली कम ऊंची पहाड़ियों एवं चौड़ी घाटियों से बना है। अब देखते हैं मुख्य भौगोलिक वितरण। भारत की भौगोलिक आकृतियों को निम्नलिखित वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। यहाँ पे चित्र भी दिया हुआ है, देख सकते हैं। पामीर ग्रंथि, कुनलुन श्रेणी, हिंदू कुश, ठीक है, सुलेमान श्रेणी, ये सब हिमालय की पर्वत श्रेणियां श्रेणियों के नाम दिए गए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये भारत की जो ये भौगोलिक आकृतियां हैं इनको कुछ वर्गों में विभाजित किया गया है। ये पूरे छह वर्ग दिए गए हैं हमारी एनसीईआरटी बुक में। तो पहला है इसमें हिमालय पर्वत श्रृंखला, उसके बाद उत्तरी मैदान, फिर प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीप समूह। अब सबसे पहले पढ़ेंगे हिमालय पर्वत के बारे में। भारत की उत्तरी सीमा पर विस्तृत हिमालय भूगर्भीय रूप से युवा एवं बनावट के दृष्टिकोण से वलित पर्वत श्रृंखला है। ये पर्वत श्रृंखलाएं पश्चिम पूर्व दिशा में सिंधु से लेकर ब्रह्मपुत्र तक फैली हैं। सिंधु नदी से लेकर के ब्रह्मपुत्र तक फैली हुई है पश्चिम पूर्व दिशा में। हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है और एक अत्यधिक अत्यधिक असम अवरोधों में से एक है। असम अवरोध मतलब यहाँ पे असम राज्य की बात नहीं कही कही जा रही है, यहाँ पे असम से मतलब है कि जो कि बराबर नहीं है, मतलब कि समान नहीं है, तो मतलब कि ऊंची नीची है, तो उसी को असम यहाँ पे कहा गया है। तो असम अवरोधों में से एक है और हिमालय विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है। ये 2400 किलोमीटर की लंबाई में फैले एक अर्धवृत्त का निर्माण करते हैं। एक अर्धवृत्त की तरह से इनका पूरा क्षेत्र फैला हुआ है। इसकी चौड़ाई कश्मीर में 400 किलोमीटर एवं अरुणाचल में 150 किलोमीटर है। ठीक है, पश्चिमी आगे बढ़ते हैं, पश्चिमी भाग की अपेक्षा पूर्वी भाग की ऊंचाई में अधिक विविधता पाई जाती है। पश्चिमी भाग की अपेक्षा कह रहा है पूर्वी भाग की ऊंचाई में अधिक विविधता पाई जाती है। अपने पूरे देशांतरीय विस्तार के साथ हिमालय को तीन भागों में बांट सकते हैं। हिमालय का जितना भी देशांतरीय विस्तार है इसको कुल तीन भाग में बांट सकते हैं। इन श्रृंखलाओं के बीच बहुत अधिक संख्या में घाटियां पाई जाती हैं। सबसे उत्तरी भाग में स्थित श्रृंखला को कहेंगे महान या आंतरिक हिमालय या फिर हिमाद्री भी कहते हैं कभी-कभी। ये सबसे अधिक अधिक सतत श्रृंखला है जिसमें 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाले सर्वाधिक ऊंचे शिखर हैं। हिमालय में कितने औसत ऊंचाई के शिखर हैं? तो 6000 मीटर की औसत ऊंचाई वाले शिखर सबसे ज्यादा हैं इसमें। इसमें हिमालय के सभी मुख्य शिखर आते हैं। यहाँ देख लेते हैं हिमालय के कुछ ऊंचे शिखर के बारे में दिया गया है, जैसे कि माउंट एवरेस्ट, ये पड़ता कहाँ है? ये नेपाल में पड़ता है। 8848 इसका मीटर है ऊंचाई में, सॉरी ऊंचाई है इसका मीटर में। और कंचनजंगा, कंचनजंगा ये भी यह भारत में है और इसकी ऊंचाई है आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर, ठीक है। इसके बाद है मकालू, मकालू नेपाल में पड़ता है और ये आठ हजार चार सौ इक्यासी मीटर ऊंचा है। धौलागिरी, धौलागिरी भी नेपाल में पड़ता है, आठ हजार एक सौ बहत्तर मीटर ऊंचाई है। नंगा पर्वत भारत में पड़ता है, अपने आ, भारत में एक नंगा पर्वत है और यह है वन मिनट, यह है आठ हजार एक सौ छब्बीस किलोमीटर मीटर की इसकी ऊंचाई है नंगा पर्वत। और ये नंगा पर्वत पड़ता कहाँ है? ये थोड़ा सा पाकिस्तान द्वारा नियंत्रित जो गिलगित बल्तिस्तान का क्षेत्र है उसमें आता है। हालांकि यह भारत का क्षेत्र है तो यह पाकिस्तान द्वारा नियंत्रित किया जाता है और उसमें ये गिलगित बल्तिस्तान क्षेत्र में आता है, आता है, ठीक है। अब आते हैं अन्नपूर्णा। अन्नपूर्णा भी नेपाल में है जो कि आठ हजार अठहत्तर मीटर ऊंचा है। नंदा देवी आठ हजार आठ सौ सत्रह मीटर ऊंचा है जो कि भारत में पड़ता है। भारत में नंदा देवी कहाँ पड़ता है? उत्तरांचल राज्य में पड़ता है। कामेट, कामेट पड़ता है उत्तरांचल के, उत्तराखंड है अपना एक स्टेट है, तो उत्तराखंड के चमोली जिले में कामेट पड़ता है और यह ऊंचाई के हिसाब से इसका तीसरा स्थान है भारत में, ठीक है। तो कामेट की ऊंचाई है सात हजार सात सौ छप्पन और सबसे फर्स्ट जो है भारत में सबसे ऊंचा वह कंचनजंगा है, ठीक है।
और ये नंदा देवी सेकंड पड़ता है, कामेट थर्ड पड़ता है। अब है नामचा बरुआ। नामचा बरुआ भारत में है, सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर की ऊंचाई है। और इसके बाद है गुरुला मानधाता, या नेपाल में पड़ता है गुरुला नाम धाता मानधाता। और गुरुला मानधाता की ऊंचाई है सात हज़ार सात सौ अट्ठाईस मीटर। महान हिमालय के वलय की प्रकृति असममित है। हिमालय के इस भाग का क्रोड ग्रेनाइट का बना हुआ है। महान हिमालय महान हिमालय का कह रहा है ग्रेनाइट का बना हुआ है, ठीक है। और हिमालय के इस भाग का क्रोड ग्रेनाइट का बना हुआ है। यह श्रृंखला हमेशा बर्फ से ढकी रहती है। कौन सी भाग? यही हिमालय के हिमाद्री क्षेत्र का भाग हमेशा ही बर्फ से ढका रहता है तथा इससे बहुत सी हिमानियों का प्रवेश होता है, ठीक है। अब ये कह रहा है यहाँ पे एक नॉल ज्ञात बाइट ज्ञात कीजिए, नॉलेज बाइट नहीं है, ज्ञात कीजिए। कह रहा है महान हिमालय में पाई जाने वाली हिमालयों और दर्रों के नाम लिखिए, हिमानियों और दर्रों के, और भारत के उन राज्यों के नाम जहाँ पर ऊंचे दिए, जहाँ पर ओ जहाँ ऊपर दिए गए ऊंचे शिखर स्थित हैं। तो ये सब बता ही दिया आपको। आगे बढ़ते हैं। ये देखिए ये उत्तरी क्षेत्र है, बर्फ से ढका हुआ है, इसको कोल्ड डेजर्ट भी कहते हैं। एटलस से कह रहा है मसूरी, नैनीताल एवं रानीखेत की स्थिति देखें तथा उन राज्यों के नाम लिखे जहां वे स्थित हैं। तो मसूरी कहाँ हो गया? और मसूरी आपको एचपी यानी कि हिमाचल प्रदेश में आता है। नैनीताल, नैनीताल उत्तराखंड में पड़ता है और रानी खेत भी उत्तराखंड में पड़ता है। और और भी कुछ है नहीं, हाँ यहाँ पे एक हमारा नामचा बरवा छूट गया था, जो कि नामचा बरवा है दक्षिण पूर्वी तिब्बत अरुणाचल प्रदेश में। चलिए, हिमालय के सबसे बाहरी श्रृंखला को शिवालिक कहा जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा मिटा हुआ है, तो शिवालिक कहा जाता है हिमालय की सबसे बाहरी श्रृंखला को। इसकी चौड़ाई 10 से 50 किलोमीटर तथा ऊंचाई है 900 से 1100 मीटर के बीच। चौड़ाई 10 से 50 किलोमीटर और ऊंचाई 900 से 1100 मीटर के बीच है। ये श्रृंखलाएं उत्तर में स्थित मुख्य हिमालय की श्रृंखलाओं से नदियों द्वारा लाई गई असंपीड़ित अवसादों से बनी है। ये घाटियां बजरी तथा जलोढ़ की मोटी परत से ढकी हुई हैं। और उसके बाद है निम्न हिमाचल या शिवालिक के बीच में स्थित आ, मतलब कि शिवालिक को निम्न हिमाचल भी कहते हैं। तो निम्न सॉरी निम्न हिमाचल नीचे वाला हो गया सबसे। तो निम्न हिमाचल और शिवालिक के बीच में स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। शिवालिक के बाद दून घाटियां आती हैं। कुछ प्रसिद्ध दून हैं देहरादून, कोटली दून, पाटली दून इत्यादि। इस उत्तर दक्षिण के अतिरिक्त हिमालय को पश्चिम से पूर्व तक स्थित क्षेत्रों के आधार पर भी विभाजित किया गया है। पश्चिम से पूर्व के क्षेत्रों के आधार पर भी विभाजित किया गया है। ये पश्चिम से पूर्व तक के जो क्षेत्र हैं ये, ये इनके आधार पर विभाजित जो किया गया है, तो ये कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं? तो ये है आ, सतलज एवं सिंधु के बीच स्थित हिमालय के भाग को पंजाब हिमालय कहते हैं और पश्चिम से पूर्व तक क्रमशः इसे कश्मीर और हिमाचल हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद है सतलुज और काली नदियों के बीच का क्षेत्र, उसको कहते हैं कुमाऊं हिमालय और काली और तिस्ता नदी, जो कि नेपाल हिमालय और तिस्ता तथा दिहांग नदियां यहाँ पे असम हिमालय का सीमांकन करती है। हिमालय के कुछ क्षेत्रीय नाम भी हैं, तो इनको क्षेत्रीय नाम कहने का मतलब कि किस जगह पे हिमालय का क्या नाम है, तो ये सब पता लगाइए। अब है ब्रह्मपुत्र हिमालय की सबसे पूर्वी सीमा बनाती है। दिहांग महाखड्ग, महाखड्ड यानी कि बहुत बड़ा गड्ढा, गॉर्ज कहते हैं। तो गॉर्ज, दिहांग गॉर्ज के बाद हिमालय दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के साथ फैल जाता है। इन्हें पूर्वांचल या पूर्वी पहाड़ियां तथा पर्वत श्रृंखलाओं के नाम से जाना जाता है। ये पहाड़ियां उत्तर पूर्वी राज्यों से होकर गुजरती हैं तथा मजबूत बलुआ पत्थरों जो कि अवसादी शैल हैं उनसे बनी हैं। ये घने जंगलों से ढकी हैं तथा अधिकतर समांतर श्रृंखलाओं एवं घाटियों के रूप में फैली हैं। पूर्वांचल में कुछ पहाड़ियाँ भी हैं, कुछ प्रसिद्ध पहाड़ियाँ हैं, उनके नाम है पटकाई बुम, नागा, मिजो, मणिपुर पहाड़ियाँ इत्यादि। ठीक है, ये मिजो पहाड़ी का यहाँ पे सीन दिया हुआ है, देखिए कितना खूबसूरत सीन है। अच्छा, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। उत्तरी हिमालय, उत्तरी मैदान कह रहा है, तो उत्तरी मैदान जो है ये तीन प्रमुख नदी प्रणालियां हैं इस इनमें उत्तरी मैदानों में। तो ये तीन प्रमुख नदी प्रणाली है, सिंधु नदी का हो गया, गंगा नदी का और ब्रह्मपुत्र नदी का, और इन्हीं की सहायक नदियों से बनी हुई ये पूरी प्रणाली के तरफ के रूप से एक तरह से यह फैला हुआ है। बहुत दूर में इन नदियों का जाल है उत्तरी मैदान में। तो देखते हैं इन नदियों में मेन तो नदियाँ हो गई तीन ही है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र, और इन्हीं से होकर के जो छोटी छोटी इनकी सहायक नदियाँ लगी हुई हैं, तो इन सब के सम्मिलित सहयोग के कारण यह मैदान जलोढ़ मृदा से बना हुआ है। जलोढ़ मृदा कहते हैं नदियों द्वारा जो बहा करके मिट्टी लाई जाती है उसे जलोढ़ मिट्टी या जलोढ़ मृदा कहा जाता है। लाखों वर्षों में हिमालय के गिरिपाद में स्थित बहुत बड़े बेसिन बेसिन यानी कि द्रोणी द्रोणी में जलोढ़ों का निक्षेप हुआ, जिससे इस उपजाऊ मैदान का निर्माण हुआ है। इसका विस्तार कितने दूर में है? तो पूरे विस्तार विस्तारित रूप में यह सात लाख वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में यह फैला हुआ है मैदान। ठीक है, यह मैदान लगभग 2400 किलोमीटर लंबा है और 240 से 320 किलोमीटर चौड़ा है। यह सघन जनसंख्या वाला भौगोलिक क्षेत्र है। समृद्ध मृदा आवरण, पर्याप्त पानी की उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि की दृष्टि से यह भारत का अत्यधिक उत्पादक क्षेत्र है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसी बेल्ट में गंगेटिक सॉरी ये मैदानी क्षेत्रों में ही बहुत ही सारे उपजाऊ कृषि भूमि उपस्थित है। ठीक है, और यहाँ पे ब्रह्मपुत्र नदी जो है, तो इस ब्रह्मपुत्र नदी में स्थित माजुली है, माजुली नाम का द्वीप है, नदी द्वीप है यह। तो यह विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप होता है जहाँ पे लोग बसे हुए हैं। उत्तरी पर्वत से आने वाली नदियाँ निक्षेपण कार्य में लगी हैं। उत्तर पर्वत पर्वत से होकर के जो नदियाँ आ रही हैं वह निक्षेपण कार्य में लगी हुई। निक्षेपण कहते हैं पर नदियाँ जब अपने बहाव पे होती हैं तो अपने बहाव के साथ साथ या बहुत सारी कंकड़ पत्थर बजरी इत्यादि भी साथ में लाती हैं और लाने के बाद जब नदी की धार थोड़ी सी कम पड़ती है या नरम हो जाती है और थोड़ी सी कमज़ोर पड़ती है, उनके फ्लो में कमी आती है, तब ये जो अपने साथ बजरी और पत्थर वगैरह कंकड़ पत्थर रेत इत्यादि लेकर के आती हैं, उनको छोड़ती हुई आगे बढ़ जाती, पानी आगे बढ़ जाता है और वो बजरी वगैरह पीछे ही छूट जाता है। तो वही तो इस तरह से अपने साथ में लाए हुए कंकड़ पत्थर को छोड़ करके आगे बढ़ जाना और एक जगह पे जमा कर देना, यही निक्षेपण कहलाता है और यह काम नदियाँ करती हैं। तो ये कह रहा है उत्तरी पर्वतों से आने वाली नदियाँ निक्षेपण कार्य में लगी हैं। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नदीय द्वीपों का निर्माण होता है। ये नदियाँ अपने निचले भाग में गाद एकत्र हो जाने के कारण बहुत सी धाराओं में बट जाती हैं। इन धाराओं को क्या कहते हैं? वितरिकाएं कहते हैं।
निचले भाग में अब चूँकि गाद एकत्र हो गया है, मतलब कि गाढ़ा गाढ़ा सा मलबा जैसा एकत्र हो गया है, तो इसके कारण नदी का जो गति है वो और भी कम हो जाता है और कम होने के कारण नदी बहुत ही छोटी छोटी धाराओं में बढ़ जाती है। इन धाराओं को ही वितरिकाएं कहा जाता है। अब है दोआब। दोआब एक वर्ड है, तो इस दोआब का अर्थ क्या है? दो नदियों के बीच का भाग कहलाता है दोआब। दोआब दो शब्दों से मिलकर के बना है, एक तो दो और दूसरा आब। ठीक है, दो का अर्थ होता है पानी और आब का अर्थ होता है, आब का अर्थ होता है, सॉरी, दो का तो अर्थ है दो और आब गलत बोल गई, आब ही है पानी, तो दो, दो पानी, तो दो पानी से मिलकर के बना हुआ है, तो इस, इसी तरह से इसी चलते ये दोआब नाम है। और इसी तरह से पंजाब जो है ये पांच नदियों से मिलकर के बना है, तो इसलिए पंच, पंच, पंच आब पड़ा हुआ है, तो पंच का अर्थ होता है पांच और आब का अर्थ होता है पानी। ठीक है, इसी तरह से पंजाब का नामकरण हुआ है। उत्तरी मैदान को मोटे तौर पर तीन उपवर्गों में विभाजित किया गया है। उत्तरी मैदान के पश्चिमी भाग को पंजाब का मैदान, सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों के द्वारा बनाए गए इस मैदान का बहुत बड़ा भाग पाकिस्तान में स्थित है। इसका पंजाब का बहुत बड़ा हिस्सा अब पाकिस्तान में चला गया है, जिसके कारण पंजाब क्षेत्र छोटा हो गया है हमारा, भारत में है कुछ क्षेत्र और कुछ पाकिस्तान में है। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास तथा सतलुज हिमालय से निकलती हैं और यही सब मिलकर के पंजाब का निर्माण करती हैं। मैदान के इस भाग में दोआबों की संख्या बहुत कम है। गंगा के मैदान का विस्तार घग्गर तथा तिस्ता नदियों के बीच में स्थित है। घग्गर और तिस्ता, इन घग्गर और तिस्ता के बीच में स्थित है। यह उत्तरी भारत के राज्यों हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड के कुछ भाग तथा पश्चिम बंगाल में फैला हुआ है। ब्रह्मपुत्र का मैदान इसके पश्चिम विशेषकर असम में स्थित है। ब्रह्मपुत्र का अधिकांश भाग जो है असम में ही स्थित है। उत्तरी मैदानों की व्याख्या सामान्यतः इसके उच्चावचों में बिना किसी विविधता वाले समतल स्थल के रूप में की जाती है। यह सही नहीं है। उत्तरी मैदान के, के बारे में आमतौर पे कह, कह दिया जाता है कि यह समतल मैदान है, लेकिन यह पूर्ण रूप से समतल नहीं है और इसलिए इस बात को सही नहीं माना जा सकता कि उत्तरी मैदान समतल मैदान है। इन विस्तृत मैदानों की भौगोलिक आकृतियों में भी विविधता है। आकृतिक विभिन्नता के आधार पर उत्तरी मैदानों को फिर चार भागों में बांटते हैं। अब ये चार भाग कौन कौन से हैं?
नदियाँ पर्वतों से नीचे उतरते समय शिवालिक के ढाल पर 8 से 16 किलोमीटर की चौड़ी पट्टी में गुटिका का निक्षेपण करती हैं। ये गुटिका, ठीक है, गुटिका का मतलब हुआ कि छोटे छोटे टुकड़े होते हैं पत्थरों के, तो वे सब गुटिका जमा करती हुई चलती है। आठ सौ सोलह किलो, आठ से लेकर के सोलह किलोमीटर की एक चौड़ी पट्टी का निर्माण कर दिया हुआ है नदियों ने, जो कि पर्वतों से उतरते क्रम में निक्षेपण करके गुटिका का जमाव करती है। और यह है स्थित कहाँ पे? ये शिवालिक के ढाल पर स्थित है। इसे भाबर के नाम से जाना जाता है। सभी सरिताएं इस भाबर पट्टी में विलुप्त हो जाती हैं। इस पट्टी के दक्षिण में ये सरिताएं एवं नदियां पुनः निकल आती हैं एवं नम तथा दलदली क्षेत्र का निर्माण करती हैं, जिसे तराई कहा जाता है। यह वन प्राणियों से भरा घने जंगलों का क्षेत्र था। बंटवारे के बाद पाकिस्तान से आए शरणार्थियों को कृषि योग्य भूमि उपलब्ध कराने के लिए इस जंगल को अब काटा जा चुका है। बहुत ही घना जंगल था इन तराई के मैदानों में, और लेकिन इन जंगलों को काटा जा चुका है ताकि शरणार्थियों को कृषि के लिए खेती बाड़ी करके अपनी जीविका चलाने के लिए भूमि दी जाए, इसलिए इन जंगलों को काट डाला गया है। इस क्षेत्र के दुधवा दुधवा राष्ट्रीय पार्क की स्थिति ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो ये दुधवा राष्ट्रीय पार्क कह रहा है कहाँ? ये मैदान में कह रहा है, तो मैदान में हम लोग ढूंढेंगे दुधवा राष्ट्रीय पार्क। यह कहाँ है? यूपी में स्थित है। और यूपी में कहाँ पे? तो यह मेनली यह होगा लखीमपुर खीरी जिले में स्थित होगा। ठीक है, उत्तरी मैदान का सबसे विशालतम भाग पुराने जलोढ़ का बना हुआ है। वे नदियों के बाढ़ वाले मैदान के ऊपर स्थित है तथा वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करते हैं। इस भाग को भांगर के नाम से जानते हैं। भाबर के बाद हो गया भांगर, भांगर जो कि वेदिका जैसी आकृति प्रदर्शित करते हैं। इस क्षेत्र की मृदा में चूनेदार निक्षेप पाए जाते हैं। चूना चूना जैसा रहता है इसमें भांगर में, जिसे स्थानीय भाषा में कंकर कहा जाता है। बाढ़ वाले मैदानों के नए तथा युवा निक्षेपों को खादर कहा जाता है। भाबर, भांगर, अब है खादर, जो कि नए निक्षेप होते हैं ये। ठीक है, बाढ़ वाले मैदानों में ये आमतौर पे खादर देखे जाते हैं। इनका लगभग प्रत्येक वर्ष पुनर्निर्माण होता है, इसलिए ये उपजाऊ होते हैं और गहन खेती के लिए आदर्श होते हैं। अब है प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार एक मेज की आकृति वाला स्थल है। प्रायद्वीपीय पठार ऊंचा तो होता है, लेकिन ऊपर जाकर के यह सपाट सा हो जाता है। इसमें नुकीले धार नहीं होते, शिखर नहीं होते, और इसी वजह से इसे पहाड़ की श्रेणी में नहीं डालते, इसे पठार कहते हैं, क्योंकि ऊपर जाकर के यह सपाट हो जाता है। जो कि प्रायद्वीपीय पठार बना किससे है? तो पुराने क्रिस्टलीय आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों से मिलकर के बना हुआ है। यह गोंडवाना भूमि के टूटने एवं अपवाह के कारण बना था तथा यही कारण है कि यह प्राचीनतम भूभाग का एक हिस्सा है। इस पठारी भाग में चौड़ी तथा छिछली घाटियां मिलती हैं। देखिए ये पठार का चित्र दिया गया है, ऊंचा तो है लेकिन आप देख सकते हैं कि ऊंचाई पर जाकर के यह सपाट हो गया है। ये सब ये सब जो पार्ट है ये ऊपर में जाकर के सपाट हो गया है, ये हम देख सकते हैं, ये सब सपाट है ये सब, तो इसलिए इसे पठार कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे इस पठारी भाग में चौड़ी तथा छिछली घाटियां, चौड़ी तथा छिछली घाटियां एवं गोलाकार पहाड़ियां हैं। इस पठार के दो मुख्य भाग हैं, मध्य उच्च भूमि तथा दक्कन का पठार। मध्य उच्च भूमि है और दक्कन का पठार है। नर्मदा नदी के उत्तर में प्रायद्वीपीय पठार का वह भाग जो कि मालवा के पठार के अधिकतर भागों पर फैला है, उसे मध्य उसे मध्य उच्च भूमि के नाम से जाना जाता है। विंध्य श्रृंखला दक्षिण में मध्य उच्च भूमि तथा उत्तर पश्चिम में अरावली से घिरी है। पश्चिम में यह धीरे धीरे राजस्थान के बलुई तथा पथरीले मरुस्थल से मिल जाता है। इस क्षेत्र में बहने वाली नदियां चंबल, सिंध, बेतवा और केन पर दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर बहती हैं। इस प्रकार वे इस क्षेत्र के ढाल को दर्शाती हैं। मध्य उच्च भूमि पश्चिम में चौड़ी लेकिन पूर्व में संकीर्ण है। इस पठार के पूर्वी विस्तार को स्थानीय रूप से बुंदेलखंड तथा बघेलखंड के नाम से जाना जाता है। इसके और पूर्व के विस्तार को क्या कहते हैं? दामोदर नदी द्वारा अपवाहित यह छोटा नागपुर पठार को दर्शाता है। दक्षिण का पठार एक त्रिभुजाकार भूभाग है जो नर्मदा नदी के दक्षिण में स्थित है। उत्तर में इसके चौड़े आधार पर सतपुड़ा की श्रृंखला है, जबकि महादेव कैमूर की पहाड़ी तथा मैकाल श्रृंखला इसके पूर्वी विस्तार है। भारत के भौतिक मानचित्र पर इन पहाड़ियों एवं श्रृंखलाओं की स्थिति को ज्ञात करने के लिए कह रहा है। अब है दक्षिण का पठार पश्चिम में ऊंचा एवं पूर्व की ओर कम ढाल वाला है। इस पठार का एक भाग उत्तर पूर्व में भी देखा जाता है, जिन्हें स्थानीय रूप से मेघालय कार्बी एंगलोंग पठार तथा उत्तर कचार पहाड़ी के नाम से जाना जाता है। यह एक भ्रंश के द्वारा छोटा नागपुर पठार से अलग हो गया है। पश्चिम की ओर, पश्चिम से पूर्व की ओर तीन महत्वपूर्ण श्रृंखलाएं निकलती है, जो कि गारो, खासी और जयंतिया हैं। ठीक है, दक्षिण के पठार के पूर्वी एवं पश्चिमी सिरे पर क्रमशः पूर्वी तथा पश्चिमी घाट स्थित है। पश्चिमी घाट पश्चिमी तट के समांतर स्थित है, वे सतत हैं तथा उन्हें केवल दर्रों के द्वारा ही पार किया जा सकता है। भारत के भौतिक मानचित्र में थाल घाट, भोल घाट तथा पाल घाट की स्थिति ज्ञात करें। ये सब आपको लगभग महाराष्ट्र में मिल जाते हैं। पश्चिमी घाट पूर्वी घाट की अपेक्षा ऊंचे हैं। पूर्वी घाट के 600 मीटर की औसत ऊंचाई की तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई 900 से 16 मीटर है। पूर्वी घाट का विस्तार महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है। पूर्वी घाट का विस्तार सतत नहीं है। पश्चिमी घाट का हमने देखा कि सतत था और पूर्वी का सतत नहीं है। सतत का मतलब कि लगातार लगातार ऊंची ऊंची जो आने लगता है विस्तार, उसी को कहते हैं सतत। ये अनियमित है एवं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों ने इनको काट दिया है। पश्चिमी घाट में पर्वतीय वर्षा होती है। यह वर्षा घाट के पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा से टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। ठीक है, पर्वतीय वर्षा जैसा कि हम जानते हैं, पर्वतों से टकरा करके जब बादल वर्षा करते हैं तो उसको पर्वतीय वर्षा कहते हैं। तो यही जो है पश्चिमी ढाल पर आर्द्र हवा से टकराकर ऊपर उठने के कारण होती है। पश्चिमी घाट को विभिन्न स्थानीय नामों से जानते हैं। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से उत्तर से दक्षिण की ओर बढ़ती जाती है। इस भाग के शिखर ऊंचे हैं, जैसे कि अनाईमुडी हो गया 2695 मीटर की ऊंचाई है तथा डोडा बेट्टा है 2633 मीटर। पूर्वी घाट का सबसे ऊंचा शिखर है महेंद्रगिरी। ठीक है, महेंद्रगिरी सबसे ऊंचा शिखर है। पूर्वी घाट के दक्षिण पश्चिम में शेवराय तथा जावेरी की पहाड़ियां स्थित है। उडगमंगलम उदगमंगल मंडलम है जिसे ऊटी के नाम से जानते हैं, और कोडई कनाल जैसे पहाड़ प्रसिद्ध पहाड़ी नगरों की स्थिति इस मानचित्र में ज्ञात कीजिए। ढूंढिए इसको मानचित्र में, बहुत ही रोचक काम दिया गया है। प्रायद्वीपीय पठार की एक विशेषता यहाँ पाई जाने वाली काली मृदा मृदा है। प्रायद्वीपीय पठारों में काली मिट्टी की बहुतायत है, जिसे दक्कन ट्रैप के नाम से भी जाना जाता है। इसकी उत्पत्ति ज्वालामुखी से हुई है, इसलिए इसके शैल आग्नेयी है। वास्तव में इन शैलों का समय के साथ अपरदन हुआ है, जिनसे काली मृदा का निर्माण हुआ है। अरावली की पहाड़ियाँ प्रायद्वीपीय पठार के दक के पश्चिमी एवं उत्तर पश्चिमी किनारे पर स्थित है। ये बहुत अधिक अपरदित एवं खंडित पहाड़ियाँ हैं। ये गुजरात से लेकर दिल्ली तक दक्षिण पश्चिम एवं उत्तर पूर्व दिशा में फैली है।
अब है भारतीय मरुस्थल। अरावली पहाड़ी के पश्चिमी किनारे पर थार का मरुस्थल स्थित है। यह बालू के टिब्बों से ढका एक तरंगित मैदान है। इस क्षेत्र में प्रति वर्ष डेढ़ सौ मिलीमीटर से भी कम वर्षा होती है। इस शुष्क जलवायु वाले क्षेत्रों में वनस्पति बहुत ही कम है। वर्षा ऋतु में ही कुछ सरिताएँ दिखती हैं और उसके बाद वे बालू में ही गायब हो जाती हैं, विलीन हो जाती हैं। पर्याप्त जल नहीं मिलने से वे समुद्र तक नहीं पहुँच पाती हैं। केवल लूनी ही इस क्षेत्र की सबसे बड़ी नदी है। मरुस्थलीय भाग की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? लूनी नदी। अब है बरकान। बरखान भी लिखा रहता है कहीं कहीं पे, तो कंफ्यूज नहीं होना है। बरकान या बरखान एक ही है। तो यह बरखान जो है अर्धचंद्राकार बालू का टीला होता है, जिसका विस्तार बहुत अधिक क्षेत्र पर होता है। बहुत दूर दूर तक फैले रहते हैं ये बरखान। लेकिन लंबवत टीले भारत पाकिस्तान सीमा के समीप प्रमुखता से पाए जाते हैं। यदि आप जैसलमेर जाएं तो बरखान के समूह देख सकते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे थोड़ा सा दिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं तटीय मैदान। प्रायद्वीपीय पठार के किनारों संकीर्ण तटीय पट, तटीय पट्टियों का विस्तार है। यह पश्चिम में अरब सागर से लेकर पूर्व में बंगाल की खाड़ी तक विस्तृत है। पश्चिमी तट, पश्चिमी घाट तथा अरब सागर के बीच स्थित एक संकीर्ण मैदान है। इस मैदान के तीन भाग हैं। तट के उत्तरी भाग को कोंकण, जिसमें कि मुंबई और गोवा शामिल हैं, मध्य भाग को कन्नड़ मैदान कहते हैं और दक्षिण भाग को मालाबार तट कहा जाता है। बंगाल की खाड़ी के साथ विस्तृत मैदान चौड़ा एवं समतल है। उत्तरी भाग में इसे उत्तरी सरकार और दक्षिणी भाग को कोरोमंडल या फिर दक्षिणी सरकार कहते हैं। बड़ी नदियां हैं इसमें महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी इस तट पर विशाल डेल्टा का निर्माण करती हैं। चिल्का झील पूर्वी तट पर स्थित एक महत्वपूर्ण भूलक्षण है। अब कह रहा है नॉलेज बाइट है एक, चिल्का झील भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। अगर भारत के अंदर पूछा जाए कि सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है तो चिल्का झील है। यह उड़ीसा में महानदी डेल्टा के दक्षिण में स्थित है। अब कुछ आइलैंड्स हैं, द्वीप समूह हैं, कहाँ कहाँ अपने देश में आइलैंड्स स्थित हैं वो देख लेते हैं। आप पहले ही देख चुके हैं कि भारत का मुख्य स्थल भाग अत्यधिक विशाल है। इसके अतिरिक्त भारत में दो द्वीपों का समूह भी स्थित है। क्या आप इन द्वीप समूहों को पहचान सकते हैं? देखिए, ये एक द्वीप है, चारों तरफ से पानी है, बीच में ये भूमि है, ठीक है। तो देखते हैं केरल के मालाबार तट के पास स्थित लक्षद्वीप की स्थिति को ज्ञात कीजिए। द्वीपों का यह समूह छोटे प्रवाल द्वीपों से बना है। इनको पहले लका द्वीप, लका द्वीप, मिनिकाय तथा एमीन द्वीप के नाम से भी जानते थे।
1973 में इनका नाम लक्षद्वीप रखा गया। यह बत्तीस वर्ग किलोमीटर के छोटे से क्षेत्र में फैला हुआ है। कवरत्ती द्वीप लक्षद्वीप का प्रशासनिक मुख्यालय है। इस द्वीप समूह पर पादप तथा जंतु के बहुत से प्रकार पाए जाते हैं। पिटली द्वीप जहाँ मनुष्य का निवास नहीं है, वहाँ एक पक्षी अभ्यारण्य है। पिटली द्वीप पे एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है। अब बंगाल की खाड़ी में उत्तर से दक्षिण के तरफ़ फैले द्वीपों की श्रृंखला की ओर ध्यान दीजिए। यह अंडमान एवं निकोबार द्वीप है। यह द्वीप समूह आकार में बड़ी संख्या में बिखरे हुए हैं, बहुत दूर में। यह द्वीप समूह मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, उत्तर में अंडमान और दक्षिण में निकोबार। यह माना जाता है कि यह द्वीप समूह निमज्जित पर्वत श्रेणियों के शिखर हैं। यह द्वीप समूह देश की सुरक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। कौन सा द्वीप? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। इन द्वीप समूहों में पाए जाने वाले पादप एवं जंतुओं में बहुत ही अधिक विविधता पाई जाती है। यह द्वीप विषुवत वृत्त के समीप स्थित है एवं यहाँ की जलवायु विषुवतीय है तथा यह घने जंगलों से आच्छादित है। यहाँ पे कुछ दिया गया है प्रवाल के बारे में, देख लेते हैं। प्रवाल पॉलिप्स कम समय तक जीवित रहने वाले सूक्ष्म प्राणी हैं जो कि समूहों में रहते हैं। इनका विकास छिछले तथा गर्म जल में होता है। इनसे कैल्शियम कार्बोनेट का स्राव होता है। प्रवाल स्राव एवं प्रवाल अस्थियाँ टीले के रूप में निक्षेपित होती है। यह मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। प्रवाल कितने प्रकार के होते हैं? तीन तरह के ये टीले होते हैं। तो पहला हो गया प्रवाल रोधिका, दूसरा तटीय प्रवाल भित्ति तथा तीसरा हो गया प्रवाल वलय द्वीप। तो ऑस्ट्रेलिया का जो ग्रेट बैरियर रीफ है, यह प्रवाल रोधिका का अच्छा उदाहरण है। ये सबसे बड़ा बैरियर रीफ है और ग्रेट बैरियर रीफ। प्रवाल वलय द्वीप गोलाकार या हॉर्स शू आकार वाले रोधिका होते हैं। अब भारत का एक ज्वालामुखी भी है, एकमात्र ज्वालामुखी है जो कि सक्रिय है। एनी टाइम इसमें से निकलता रहता है ज्वालामुखी, और वह है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बैरन द्वीप पर। विभिन्न भू आकृतिक विभागों का विस्तृत विवरण प्रत्येक भाग की विशेषताएँ स्पष्ट करता है, परंतु यह स्पष्ट है कि ये विभाग एक दूसरे के पूरक हैं और वे देश को प्राकृतिक संसाधनों में समृद्ध बनाते हैं। उत्तरी पर्वत जल एवं वनों के प्रमुख स्रोत हैं। उत्तरी मैदान देश के अन्य भंडार हैं। इनसे विशाल, इनसे प्राचीन सभ्यताओं के विकास को आधार मिला है। आमतौर पे हम देखेंगे जो भी प्राचीन सभ्यताएँ हैं, हड़प्पा से लेकर के मौर्य साम्राज्य देख लीजिए, गुप्त साम्राज्य देख लीजिए, ये सब बसे हैं नदी घाटी क्षेत्रों में ही, जो कि सिंधु हमारा हड़प्पा सभ्यता है, सिंधु नदी घाटी क्षेत्र में था। और उसके बाद हम आते हैं वैदिक सभ्यता भी देख लेते हैं, ये भी मैदानी भाग में ही है। और इनका क्या कहते हैं, मौर्य साम्राज्य देख लीजिए, ये भी गंगा की घाटी, मगध साम्राज्य जो था, ये सब नदी घाटी में ही है। फिर गुप्त साम्राज्य देख लीजिए, ये सब नदी घाटियों में ही ये बड़े बड़े और विशाल प्राचीन सभ्यताएँ विकसित हुई हैं और विकसित होती रहेंगी, क्योंकि यहाँ पे रहने के लायक अनुकूल जलवायु, परिवेश इत्यादि मुहैया होते हैं नदियों के तट पे और इसी चलते यहाँ पे सभ्यताएँ हर हर समय में, हर युग में फली फूलती रही हैं, फलती फूलती रही हैं। पठारी भाग खनिजों के भंडार है, जिसने देश के औद्योगिकरण में विशेष भूमिका निभाई है। तटीय क्षेत्र मत्स्यन और पोत संबंधी क्रियाकलापों के लिए महत्वपूर्ण स्थान है। इस प्रकार देश की विविध भौतिक आकृतियाँ भविष्य में विकास की अनेक संभावनाएँ प्रदान करती हैं। अब आगे बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन है, फटाफट इनको भी कर लेते हैं। तो कह रहा है निम्नलिखित विकल्पों में से एक सही उत्तर चुनिए। एक स्थलीय भाग जो तीन ओर से समुद्र से घिरा हो क्या कहलाता है? तो वह कहलाता है आपको प्रायद्वीप, जिसे इंग्लिश में पेनिनसुला कहेंगे। भारत के पूर्वी भाग में म्यांमार की सीमा का निर्धारण करने वाले पर्वतों का संयुक्त नाम क्या हो जाएगा? तो म्यांमार की सीमा का निर्धारण पूर्वांचल पर्वत करते हैं तो पूर्वांचल नाम हो जाएगा। दक्षिण में, गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिम तटीय पट्टी, गोवा के दक्षिण में स्थित पश्चिम तटीय पट्टी क्या कहलाती है? यह कन्नड़ कहलाती है। ठीक है, ख आंसर हो जाएगा। पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर, पूर्वी घाट का सर्वोच्च शिखर है क हो जाएगा अनाईमुडी। ओके, आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप में उत्तर दीजिए। भूगर्भीय प्लेटें क्या हैं? तो भूगर्भीय प्लेटें क्या हैं, इसका आंसर दे सकते हैं कि पृथ्वी की आंतरिक गर्मी से करंट और अर्ध पिघली हुई चट्टानें क्रस्ट के साथ मूव करने लगती हैं और इसे तोड़ने और छोटे टुकड़े में बांटने लगती हैं। इससे ऐसी सात स्थलाकृतिक प्लेटें हैं, जैसे कि दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, प्रशांत, हिंद, ऑस्ट्रेलियन, यूरेशियन, अफ्रीकन और अंटार्कटिक प्लेटें हैं। तो ये सब भूगर्भीय प्लेटें कहलाती हैं। आज के कौन से महाद्वीप गोंडवाना लैंड के भाग लैंड के भाग थे? गोंडवाना लैंड के भाग थे। इसमें दक्षिण अमेरिका था, अफ्रीका था, मेडागास्कर के कुछ क्षेत्र थे, एशिया के कुछ क्षेत्र थे, जैसे कि भारत, अरब, मलाया और इसी तरह से ऑस्ट्रेलिया के भी क्षेत्र थे और अंटार्कटिका इत्यादि, ये सभी गोंडवाना लैंड के भाग थे। तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है भाबर क्या है? तो भाबर जैसा कि हमने अभी अभी पढ़ा है, भाबर मैदान की एक संकरी पट्टी है जो कि कंकड़ी, बजरी इत्यादि निक्षेपों से बनी है। यह शिवालिक के पर्वत पदीय क्षेत्र में पड़ता है और सिंधु और तिस्ता नदी के बीच में स्थित होता है। यह पट्टी बहुत से पर्वत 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 से गिरते झीलों इत्यादि से इत्यादि से भी भरी हुई है। यहाँ पे मतलब कहने का मतलब कि भाबर में, भाबर क्षेत्र में बहुत सी झीलें भी स्थित हैं। चौथा क्वेश्चन कह रहा है, महा हिमालय के तीन प्रमुख विभागों के नाम उत्तर से दक्षिण के क्रम में बताइए। तीन प्रमुख विभाग, तो उत्तर से दक्षिण के क्रम में सबसे पहला उत्तरी क्षेत्र हो जाएगा आपको महान हिमालय और आंतरिक हिमालय। दूसरा फिर दक्षिण की ओर बढ़ेंगे तो हिमाचल या निम्न हिमालय, तीसरा हो जाएगा शिवालिक। तो इस तरह से तीन क्षेत्र हो गए। अरावली और विंध्याचल की पहाड़ियों में कौन सा पठार स्थित है? अरावली और विंध्याचल की पहाड़ियों में मालवा का पठार स्थित है, जिसे केंद्रीय उच्च भूमि भी कहते हैं। भारत के उन द्वीपों के नाम बताइए जो प्रवाल भित्ति के हैं। तो ये एकमात्र द्वीप है, यह लक्षद्वीप है जो कि प्रवाल भित्ति के हैं। अब कह रहा है अंतर स्पष्ट कीजिए, अपसारी और अभिसारी भूगर्भीय प्लेटें। भूगर्भीय गर्मी से पिघली हुई चट्टानें जब एक दूसरे स्थान को चलती है, एक से दूसरे स्थान को, तो प्लेटें विवर्तनिकी के दौरान इधर से उधर खिसकती हैं। इस दौरान क्या होता है कि जो चट्टानें एक दूसरे की ओर चलती हैं वो कन्वर्जिंग प्लेट कहलाती हैं, यानी कि अभिसारी प्लेटें, और जो एक दूसरे से दूर चलती हैं उनको अपसारी यानी कि डाइवर्जिंग प्लेटें कहते हैं। अब है बांगर और खादर। बांगर और खादर में अंतर करना है तो पुराने जला जलोढ़ मैदानों को भागर या भांगर या बांगर कहते हैं, जिसमें चूनेदार निक्षेप या कंकड़ पाए जाते हैं। अब ये भी हमने पढ़ा है। ये क्षेत्र बाढ़ वाले नदी क्षेत्रों के ऊपर होते हैं। और इसके अलावा खादर जो होते हैं ये नए या युवा निक्षेपों के मैदान होते हैं। इनका प्रत्येक वर्ष पुनर्निर्माण होता रहता है और इसलिए यह उपजाऊ भी होते हैं। अब है पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट में अंतर। पश्चिमी घाट में क्या है कि दक्कन पठार के किनारे पश्चिम तट के समानांतर पाए जाते हैं और अरब सागर से लगते हैं, जबकि पूर्वी घाट दक्षिण पठार से पूर्वी किनारे से पूर्वी तट के समांतर स्थित है और यह बंगाल की खाड़ी में गिरते हैं। पश्चिमी घाट में है कि निरंतर केवल दर्रों के माध्यम से ही पार किया जा सकता है, ये सतत होती हैं और पूर्वी घाट सतत नहीं है, इनसे होकर नदियां भी हैं जो कि बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। और पश्चिमी घाट में क्या है कि पूर्वी घाट से अपेक्षाकृत ऊंचे होते हैं, औसत ऊंचाई इनकी 900 से 1600 मीटर की ऊंचाई होती है। और पूर्वी घाट जो होते हैं वो पश्चिमी घाट की तुलना में उतने ज़्यादा ऊंचे नहीं होते हैं और इसमें 600 मीटर से ऊंचे पहाड़ ही मिलते हैं। इसी तरह से और अंतर अंतर दिया जा सकता है कि पश्चिमी घाट उत्तर से दक्षिण की ओर ऊंचाई बढ़ती जाती है पश्चिमी घाट में, जैसे कि अनाईमुदी, दोदाबेटा उच्चतम शिखर है और पूर्वी घाट का उच्चतम शिखर महेंद्रगिरी, जावेरी हिल्स इत्यादि है। पश्चिमी घाट में मिट्टी अधिक उपजाऊ है, इनमें नारियल, रबर, धान, मसाले, काजू, नट्स इत्यादि उगाए जाते हैं। और पूर्वी भाग में उपजाऊ मिट्टी उतनी ज़्यादा नहीं है, कम उपजाऊ है, जिसमें धान उगाया जाता है थोड़ा बहुत, मूंगफली, कपास, खैनी, नारियल इत्यादि उगाए जाते हैं। इसके बाद पूछ रहा है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणियां लिखें।
मध्य हिमालय, मध्य उच्च भूमि, कह रहा है हिमालय के बताइए हिमालय का निर्माण कैसे हुआ? निर्माण कैसे हुआ? संवहनीय धाराओं ने जब भूपर्पटी को अनेक टुकड़ों में विभाजित कर दिया, तब भारत ऑस्ट्रेलिया की प्लेटें गोंडवाना भूमि से अलग होने के बाद उत्तर दिशा की ओर प्रवाहित होने लगी। इससे ये प्लेटें क्या हुई कि अपने से अधिक विशाल प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकरा गई। इस टकराव के कारण इन दोनों प्लेटों के बीच स्थित जो टेथिस सागर था या भू अभिनति के अवसादी चट्टान इसमें जो स्थित थे, ये वलित हो गए और वलित होकर के यानी कि मुड़ करके हिमालय और पश्चिम एशिया की पर्वतीय श्रृंखलाओं के रूप में विकसित हो गए या ऊपर उठ गए। इस तरह से हिमालय का निर्माण हो गया। और भी कुछ क्वेश्चन रह गए हैं तो शायद वीडियो मेरा अपना लंबा हो चुका है तो इसको यहीं पे स्टॉप करते हैं। बाकी क्वेश्चंस आप खुद कर ले लीजिए, ठीक है। तो तब तक नेक्स्ट वीडियो जब तक आती है तब तक आप इसको बार बार देख करके रिवाइज कीजिए और नेक्स्ट के लिए टिल नेक्स्ट, बाय बाय।